मॉयल नगरी भरबेली निवासी संजय चौकसे की 11 माह की पुत्री हीति चौकसे के इलाज के लिए माता पिता ही नहीं, जिला प्रशासन और प्रदेश के मुखिया शिवराज सिंह चौहान के द्वारा भी प्रयास किया गया, लेकिन मासूम हीति चौकसे ने सबका साथ छोड़ते हुए इस दुनिया को अलविदा कर दिया। हीति के लीवर ट्रांसप्लांट के लिए भोपाल के हॉस्पिटल में ऑपरेशन हुआ था, लेकिन ऑपरेशन सक्सेस नहीं हो पाया और सोमवार की शाम साढ़े पाँच बजे मासूम हीति चौकसे का दुखद निधन हो गया।
आपको बताया कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और विधायक गौरीशंकर बिसेन के द्वारा ऑपरेशन का पूरा खर्च संभाला जा रहा था। यही नहीं, BALAGHAT कलेक्टर गिरीश कुमार मिश्रा के द्वारा भी अपने एक माह की तनख्वाह बच्ची के ऑपरेशन के लिए दे दी गई थी। बच्ची के निधन की जानकारी लगते ही जिले वासियों में शोक व्याप्त हो गया है, क्योंकि इस बच्ची की बीमारी के बारे में जिसको भी जानकारी लगी, सभी लोगों के द्वारा बच्ची हीति चौकसे के ठीक होने की कामना की जा रही थी। आपको बताया कि भरवेली निवासी संजय चौकसे की पुत्री हीति बिलियरी एस्ट्रेसिया नामक अनुवांशिक बीमारी से ग्रसित थी। रायपुर के एक हॉस्पिटल के द्वारा हीति के लीवर ट्रांसप्लांट के लिए लाखों रुपए का एस्टीमेट दिया गया था। माता पिता बहुत गरीब होने के चलते इतनी बड़ी राशि का इंतजाम करने परेशान थे। अंत में परिजन पद्मेश 24/7 के कार्यालय पहुंचे थे और अपनी पीड़ा व्यक्त की थी, जिसे पद्मेश 24/7 के द्वारा पिता की फरियाद को प्रमुखता के साथ शासन प्रशासन तक पहुंचाने का कार्य किया गया था। यही कारण है कि प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा BALAGHAT आगमन के दौरान हीति के इलाज का पूरा खर्च प्रदेश सरकार के माध्यम से उठाने का जिम्मा लिया गया था। बच्ची हीति को विगत 8 सितंबर को स्वास्थ्य विभाग जिला प्रशासन के माध्यम से लीवर ट्रांसप्लांट के लिए भोपाल भिजवाया गया था।